नमस्कार दोस्तों, aaosikhen चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं दो रंग का ये खूबसूरत सा डिज़ाइन लाई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और देखिए ये कितना खूबसूरत दिखाई देता है। इसे बिगनर्स भी आसानी से बना सकते हैं। सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। इसे आप लेडीज़ cardigan में, जैकेट में, कोटी में, बच्चों के sweater में, कैप में, हैट में, सॉक्स में, शूज़ में, जेंट्स sweater में, किसी में भी इसे बनाइए, ये सब में बहुत ही अच्छा लगेगा। तो इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल फंदे चाहिए और एक फंदा एक्स्ट्रा। ऐसे चार चार करके हम गिने तो लास्ट में एक फंदा आना चाहिए, तो ये डिज़ाइन अच्छी तरह सेट हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम डिज़ाइन बनाते हैं। बॉर्डर बनाने के बाद हम दूसरे कलर का ऊन अटैच कर लेंगे और एक फंदा उल्टा बनाएंगे, फिर तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक दो तीन। फिर नेक्स्ट फंदा उल्टा बनाएंगे, ऊन हमारी तरफ ही रहेगा और फिर तीन फंदे हम स्लिप कर लेंगे, तीन, और चौथे फंदे को उल्टा। नेक्स्ट तीन फंदे हम स्लिप करेंगे और चौथे फंदे को उल्टा बना लेंगे। तो तीन फंदे को स्लिप करते हुए और चौथे फंदे को उल्टा बनाते हुए पूरी लाइन कंप्लीट करेंगे। पहला फंदा हमारा उल्टा है और लास्ट फंदा भी उल्टा ही आएगा। तो इस तरह हमारा ये पहला लाइन कंप्लीट हो जाएगा। अब ये डिज़ाइन का दूसरा लाइन है और रॉन्ग साइड, तो ये हमने पहला फंदा उल्टा बुना था, तो पहले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे। इसे हमने सामने से भी उल्टा बुना था और रॉन्ग साइड से भी हम इसे उल्टा ही बना लेंगे। अब उन दूसरी ओर करेंगे और ये जो तीन फंदे हमने स्लिप किए थे अब इन्हें हम सीधा बना लेंगे। उन अपनी ओर करेंगे। ये फंदा उल्टा था तो इसे हम उल्टा ही बुन लेंगे। उन दूसरी ओर करेंगे। ये स्लिप किए हुए फंदे हैं तो इन्हें हम सीधा बुन लेंगे।
तो इन्हीं चार फंदों को एक फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा, इन्हीं चार फंदों को हम पूरी लाइन में दोहराएंगे। एक फंदा उल्टा, तीन स्लिप किए हुए फंदे, उन्हें हम सीधा बुन लेंगे। एक फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा। लास्ट फंदा, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो ये हमने दो लाइन कंप्लीट कर लिया। अब फिर हम अपने प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे सीधे बना लेंगे। डिज़ाइन का तीसरा लाइन और सामने से प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे सीधे। तो थर्ड लाइन में हमने सभी फंदे सीधे बुन लिए। अब ये डिज़ाइन का फोर्थ रो है और रॉन्ग साइड, तो सभी फंदे उल्टे बुन लेंगे। डिज़ाइन का फिफ्थ रो और सामने से और हम अपने सेकेंडरी कलर के ऊन से बुनेंगे। पहला फंदा उल्टा, नेक्स्ट फंदा स्लिप कर लेंगे। अगले फंदे को ऐसे पर्ल वाइज सिलाई डालेंगे और हमने जब तीन फंदे स्लिप किए थे तो ये थ्रेड आगे रह गया था, इसे उठाएंगे और फिर दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे। फिर नेक्स्ट तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक दो तीन। फिर चौथे फंदे में सिलाई डालेंगे और नीचे जो ये थ्रेड हमने स्लिप किया था तो ये रह गया है, इसे उठाएंगे और फिर दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे। नेक्स्ट तीन फंदे स्लिप करेंगे, एक दो तीन। फिर चौथे फंदे में पहले सिलाई डालेंगे ऐसे और फिर इस थ्रेड को उठाएंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा फंदा बना लेंगे। फिर तीन फिर तीन फंदे हम स्लिप करेंगे, एक दो तीन। फिर चौथे फंदे में सिलाई डालेंगे और नीचे का ये जो थ्रेड है हमने स्लिप किया था तो ये आगे रह गया था, इसे उठाएंगे, फिर दोनों को एक साथ लेके और एक उल्टा फंदा बना लेंगे। नेक्स्ट तीन फंदे स्लिप करेंगे, चौथे फंदे में सिलाई डालेंगे, नीचे के थ्रेड को उठाएंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा फंदा। नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे और लास्ट फंदा उल्टा।
सिक्स्थ रो और रॉन्ग साइड अब बुने हुए फंदे उल्टे बुन लेंगे। देखिए इस फंदे को हमने फ्रंट से उल्टा बुना था तो रॉन्ग साइड से भी हम उल्टे बुनेंगे और ये फंदा जिसे हमने स्लिप किया था तो उसे हम सीधा बुन लेंगे। अब ये बुना हुआ फंदा है, इसे उल्टा बुन लेंगे और ये तीन फंदे जो स्लिप किए गए हैं इन्हें हम सीधा बुन लेंगे। तो बुने हुए फंदे को उल्टा बुनते हुए और स्लिप किए हुए फंदे को सीधा बुनते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। तो बुने हुए फंदे को उल्टा बुनते हुए और स्लिप किए हुए फंदे को सीधा बुनते हुए मैंने पूरी लाइन कंप्लीट कर ली। डिज़ाइन का सातवां लाइन और सामने से और अपने प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे सीधे। सातवें लाइन में हम प्राइमरी कलर के ऊन से सभी फंदे सीधे बना लेंगे और आठवीं लाइन में सभी फंदे उल्टे। डिज़ाइन का नाइन्थ रो और सामने से नाइन्थ रो में हम अपना पहला लाइन दोहराएंगे। पहले फंदे को उल्टा बुनेंगे सेकेंडरी कलर के ऊन से, फिर तीन फंदा स्लिप करेंगे और चौथे फंदे में ऐसे पर्ल वाइज सिलाई डालेंगे और नीचे से ऐसे थ्रेड उठाएंगे और फिर दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा फंदा बना लेंगे। नेक्स्ट तीन फंदे स्लिप करेंगे, उसके बाद चौथे फंदे में पहले सिलाई डालेंगे, नीचे से थ्रेड उठाएंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक उल्टा फंदा बना लेंगे। अगले तीन फंदे स्लिप करेंगे, चौथे फंदे में सिलाई डालेंगे, नीचे आएंगे, थ्रेड को उठाएंगे और फिर दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा फंदा बना लेंगे। नेक्स्ट तीन फंदे स्लिप करेंगे, चौथे फंदे में सिलाई डालेंगे, नीचे आएंगे और थ्रेड को उठाएंगे, फिर दोनों को एक साथ लेते हुए उल्टा फंदा बना लेंगे।
तीन फंदा स्लिप करेंगे और यहाँ पे लास्ट फंदा है, इसे हम उल्टा बुन लेंगे। रॉन्ग साइड से बुने हुए फंदे उल्टा और स्लिप किए हुए फंदे उन्हें हम सीधा बुन लेंगे। बुना हुआ फंदा उल्टा और स्लिप किया हुआ फंदा उसे हम सीधा बुन लेंगे। तो इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे। एक फंदा उल्टा, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा और तीन फंदा सीधा और लास्ट फंदा इसे हम उल्टा बुन लेंगे। तो आठ लाइन का ये रिपीटेड डिज़ाइन है। डिज़ाइन देखिए आपके सामने है, सामने से ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा। तो फ्रेंड्स, डिज़ाइन आपके सामने है, आशा है आपको पसंद आया होगा। Please like, share and subscribe. Thanks for watching.